हेई ग्राइब फिर से आप सभी कमिश्र व्यास के अंदर स्वागत है आज की वीडियो में मैं आपको वो कुछ टक्निकल फिक्सिस बताना वाला हूँ आपकी साइट पे जो आपकी साइट की क्रावलिंग मतलब कि बहुत सारे लोग है जिनोंने मुझे ये इशू रिपोर्ट किया कि हमारी साइट के बहुत सारे पेजस लॉंग टाम से इंडेक्स नहीं हो रहे हैं यहां तक कि कुछ pages index होगे हैं, कुछ pages index नहीं होगे हैं, तो यह सारा issue है आपकी साइट पे technical SEO का, यह issues क्या है, उसके 6-7 fixes में आपको बताने वाला, so make sure आप उन सब को go through करें और यह सारी चीज़े fix करें, और आपको एक pattern देखने को मिल जाएगा, कि आपकी साइट के बहुत स affiliate marketing और YouTube से related कोई आसी quality information चाहते हैं, तो जरूरी चनल को subscribe करें, क्योंकि मैं information आपके लिए लाता हूँ, so it's your duty, और आपकी छोड़ी से फीस है, चनल को subscribe और like करना मत बुलिएगा, without wasting time, चलता है desktop की screen पे और शिरुवात करते हैं, एक नई journey regarding your indexing issue, तो हम लोग आचुके desktop की screen पे, जिन लोग ने पिछला वीडियो नहीं देखा, I'm just telling you, अगर आप supremecampus.com पे home page पाएंगे, तो अभी यहाँ पर मैंने सारे courses का curriculum एड़ कर दिया, तो आप देख पाएंगे, किसके अंदर क्या-क्या coverd किया हुआ है, right, so let's go to the point कि exactly आपको issues आते हैं, उस issues का fixes के हैं उसके लिए सबसे important चीज़ आपको यह समझने की जरूत है, कि कभी भी आपकी site पे, जब भी कोई Google का crawler या किसी भी search engine का crawler आपकी site को visit करता है, तो वो सबसे पहले check करता है आपकी site पे number of post और pages, let's see, कि अगर आपकी site पे बहुत ही जादा content है, तो आपको सबसे पहला काम क Crawl budget क्या terminology है, अगर आप चाहें, तो bloggingos.com पे जा सकते हैं, और bloggingos.com पे जाने के बाद, यहाँ पे मैंने 100 प्लस SEO की glossary प्रिपेर की है, जैसे कि आप screen पे देख सकते हैं, अगर आप इसको expand करते हैं, तो आपको यहाँ पर वो सारी terminologies जो मैं बोल रहा हूं, वो आपको यह पे देखने को मिल जाएगे, तो make sure आप इस guide को जरूर गो त्रू कीजेगा, that's going to give you massive learning around the SEO, okay, तो crawl budget एक ऐसी चीज होती है, कि जब भी Google का crawler आपकी site पे आता होता है, कोई specific time के लिए आता है, उस time के अंदर अगर आपने उसको सिर्फ वही pages बताए, जो आपकी site के नए pages है या फिर latest updated pages है, तो आपकी site quickly index होना चालू होती है, remember, Google का जो bot आता है, that is a bot, it's not a human being, और अगर आप उस bot की help करेंगे, ये understand करने में कि आप क्या index करवाना चाहता है, तो आपकी site quickly index होगी, so number one, आपको site map का issue आपकी site पे fix करना होगा, और इसके बाद में आप देखिए कि आ आपको बहुत सारी issues solve हो जाएगी, but अगर आपकी site बहुत जादा बड़ी है, तो site map सबसे जादा important है, अगर आपकी site छोटी है, तब भी आप site map को create करें, number one, number two, जब भी crawler आपकी site पे आता है, तो सबसे बड़ा issues जो होता है, जहाँ पर आप basically content publish करने के बाद क्या करते है search console में update कर देता है, इधर और backlink बना देता है, यह सारी चीज़े आप करते है, that is fine, लेकिन आपका index होना है नहीं होना किस पर depend करता है कि crawler उस page तक पहुचा है नहीं पहुचा, अगर आपके उस particular page पे अगर search engine का crawler पहुचा ही नहीं है, तो उस case के अंदर कैसे Google का या फिर किसी भी search engine आपके pages को index करेगा, यह possible ही नहीं है, तो उस case के अंदर आपको second tip यूज़ करनी है, वो है internal linking, just take an example, यह मेरा नया guide है, underlayment necessary for hardwood floor, लेकिन उसी के बीच में अगर आप यहाँ पे जाके देखेंगे, तो यह आपको एक नए pages पे लेके जाएगा, best soundproofing material, तो उससे क content के अंदर मैंने किसी और page को link करके रखा है, ताकि मेरी site के किसी भी pages पे अगर Google का crawler visit करने आया है, by mistake उस page पे पहुँच गया, तो वहाँ पे anchor text की link से उसको यह पता चलेगा, कि यह नया भी content publish होया, जिसको उसने कभी crawl नहीं किया, तो जितना जादा आप better interlinking करेंगे, उतने आपके pages जादा crawl होगे, अब यह जो interlinking का issue अगर आपको कैसा fix करना है, इसका detail मैंने video बनाया है, link whisper के बारे में, तो आप उसका i button में, या फिर description में मैं link दे दूँगा, उसको जरूर जाके देखेगा, तो second thing, आपको internal linking जितनी हो सके, आपके सारे content में create करने होगी, मतलब old post से नया post में at least 5-6 backlink मिलनी चाहिए, that is going to increase your crawling as well as indexing, okay, number 3, और वो है आपको नया जो आपका blog post है, माल लिजे कि आपने कोई post published किया जो आपका index ही नहीं हो रहा है, तो आपको उन post में से इसको link करना है, जहाँ पर आपकी site का सबसे ज़ादा traffic आना है, यह कैसा possible है, इसके लिए आपको आपका Google Analytics login करना है, behavior में आना है, site content में आना है, और landing pages पे आना है, तो यहाँ पर आपको वही pages दिखेंगे, जहाँ पर directly आपके user उस page पे, site पे first time आ रहे है, इसके बाद वो अलग-अलग pages पे जा रहे है, मतलब यह वो landing page है, जहाँ पर Google का traffic organic आ रहा है, या फिर user का traffic जो भी आ रहा है, तो इसमें से उपर के 2-3 जो भी pages आपको दिखाए देते हैं, मैंने आपके hide किया, just for privacy reason, तो यह जो pages है, इन pages को आपको open करना है, और उसके अंदर से आपके नए post को interlink करना है, मतलब backlink देना है, तो यहाँ पर क्या होगा, crawler आपका बार- पर organic traffic आ रहा है, तो यह ultimately user सबसे जादा आएंगे, यहाँ पर कर रहा है, तो उसके help से user भी click करके जाएंगे, और crawler भी in pages को जादा visit करता है, जब उसके अंदर आप link देते हैं, आपके नए post के, तो यह आपकी internal linking को increase करता है, और इस तरीके से आपके नए pages पर authority पास होती ह वो भी index होना चालू होता है, so that is your number 3, number 4, जो सबसे magical way है, वो यह है, जो भी आपका content index नहीं हो रहा है, उसको आओ और homepage पर चिपका दो, homepage पर जो भी content का link दिखेगा, उसके crowd होने के सबसे जादा chances है, that is number 4, number 5, आपको कम से कम external link को maintain करना होगा, मतलब आपकी site के अंदर, जो तो ultimately, external link के comparison में आपको internal link को increase करना है, अगर यह चीज़ पर आप जादा काम करेंगे, तो आपका crowdler जादा से जादा site के अंदर move होता रहेगा, और यहाँ पर आपको जादा indexing के chances है, so that is your number 5, और number 6, which is the last one, कि कभी भी आप कोई भी backlink को build करते है, make sure, जब भी user उस पर click करे हमेशा वो content new tab में open होना चीए, इससे क्या होता है, जब भी वो content new tab में open होता है, तो still अभी user के पास दो choices है, या तो इसके अंदर के किसी pages को click करके वो वहाँ पर जा सकता है, या पिर वो पुराने pages में वापस आ सकता है, लेकिन अगर इसी page को आप replace कर देंगे नए page से, त लिंक से ही वो travel करेगा इधर और इधर, तो हमें क्या करना है, number of page उस बढ़ाने है, ताकि ये traffic अगर Google सा है, तो Google इस tracking के आपके साइट पे कौन सी page पे कौन सा traffic जा रहा है, इसके बाद user क्लिक करके किधर जा रहा है, इसके बाद कीजर जा रहा है, तो उसके हिसाब से crawler भ और वो जो 62 users है, वो अलग-अलग pages पे गया है, इसके बाद इस page से click करके user इस page पे गया, then इस page पे गया, कौन सी जगह पे, कहाँ पे click किया, कितना traffic, कौन से page से किधर गया, same pattern वो crawler भी follow करता है, तो ये कुछ 5 और 6 fixes other than आप जो basic इधर उधर के changes करता, अगर वो आप implement करना चालू करेंगे, और maximum से maximum आपकी site पे एक frequency maintain करता है, content publish को ले करके, that is going to get you more advantage, बाकी guys, इसके जादा अगर आप blogging में mastery चाहते है, affiliate marketing और YouTube सिखना चाहते है, आप definitely supreme campus को join कर सकते है, यहाँ पर इस से related insight, secret tips दी गही है, जिसके help से आप actually blogging, YouTube और affiliate marketing से आपका एक digital business बना सकते है I hope कि आपको यह वीडियो भी पसंद आया होगा, if this is the case, make sure आप इस channel को जरूर subscribe करें, वीडियो को like करें, ऐसा ही वीडियो धमा के दार future में भी आता रहेंगे, आज के लिए फिर मिलेंगे एक वीडियो के अंदर तब तक के लिए, जैहिन, जै भारत करता है